Hello everyone, welcome to my channel Top Famous with me आज हम बात करेंगे What happens after we die? यानि कि हमारे मरने के बाद आखिर हमारे सरीर का क्या होता है? आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं जैसा कि हम सबी जानते हैं एक human body after death काम करना बंद कर देती है बड़ सच्चाई ऐसे नहीं है साइंटिस्ट का मानना है हमारी body के कुछ ऐसे parts होते हैं जो after death भी working होते हैं जो 24 hours से ज़्यादा working होते हैं और कुछ ऐसे parts हैं जो कुछ hours के लिए working होते हैं जिनका use doctor after donation transplant के लिए भी करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे human heart की यानि इंसान के दिल की माना जाता है किसी इंसान के death के बाद उसका heart 30 minute तक उसकी body में जिन्दा रहता है अगर उसे 30 minute के अंदर body से निकाल लिया जाए तो वो 4 hours के अंदर transplant के लिए use किया जा सकता है मृत्यू के बाद अगर कोई अपनी body parts donate करता है उन parts का ही use transplant के लिए किया जाता है second number पे हम बात करेंगे human kidney की after that किसी व्यक्ति की kidney करीब 24 hours यानी की एक दिन तक के लिए working होती है third number पे हम बात करेंगे human liver की एक इंसान का liver करीब 24 hours तक after that जिन्दा रहता है तरह से one day तक इनका use transplant के लिए भी किया जा सकता है fourth number पे हम बात करेंगे brain की यानी इनसान के दिमाग की एक इनसान का दिमाग यानी कि उसका brain करीब 3 मिनड़ तक working रहता है उसकी death के बाद बे fifth number पे हम बात करेंगे human lungs की यानी की फेफडों की एक इनसान के lungs यानी फेफडे करीब 4 तो 6 hours के लिए working होते हैं यानि उनका यूज ट्रांस्प्लांट के लिए किया जा सकता है अब हम बात करेंगे कॉर्णिया यानि नेत्रपटल यानि की आइस की इनसान की आइस उनकी मृत्यू के बाद 14 डेस तक जिन्दा रहती है बर आफ्टर देथ करीब 30 मिनट के अंदर अगर उसकी हूमन आइस ले किया जा सकता है हम बात करेंगे हूमन इसकिन की यानि हमारी तवच्छा एक हूमन बॉड़ी की इसकिन करीब 24 आर्स यानि एक दिन तक वर्किंग होती है एर्थ नंबर पर हम बात करेंगे हूमन हैर यानि इनसान के बालों की साइंटिस्ट का मानना है एक इनसान की ताइंग तक जिन्दा रहते हैं यानि कि उनमें ग्रोथ हो सकते हैं Now we will talk about human nails यानि इनसान के नाखुनों की आपको बता दे एक इनसान के nails कभी भी dead नहीं होते हैं उनमें कुछ ऐसे cells होते हैं जिनकी वज़े से human nails हमेशा growth कर सकते हैं जब तक इन dead body safe है At the last हम बात करेंगी human bones यानि कि इनसान की हड्डियों की अगर किसी dead body के bones यानि उसकी हड्डियों को समभाल कर रखा जाए तो वो करीब 5 साल तक जिन्दा रह सकते हैं I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमेंट जरूर करें Thank you for watching Have a nice day Stay connected with us